एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है UP academy for civil services में। आज जो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ वो वीडियो वन दरोगा के लिए तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन पीसीएस के लिए और इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे यहाँ से अक्सर क्वेश्चन आते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो टॉपिक है उसका नाम क्या है, important institution related to environment and forest. One एवं पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण संस्थान के बारे में आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ। हो सकता है कुछ छूट जाए तो वो अगले किसी वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन बड़ा ज़रूरी वीडियो है क्योंकि मेन पार्ट यही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं वन बाई वन। मैं फिर बता दूं, पीसीएस वाले भी ऐसा मत समझिए कि इसको नहीं पढ़ना, इसको भी पढ़ना है, उसको भी पढ़ना है। और अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले पर्यावरण एवं वन मंत्रालय कब बना? तो राजीव गांधी की जो सरकार थी उन्होंने 1985 में पर्यावरण एवं वन मंत्रालय बनाया। ध्यान से सुनिएगा, पर्यावरण व वन मंत्रालय बनाया गया 1985 में। लेकिन ऐसा नहीं था कि तब से वन पे और पर्यावरण पे काम चल रहा है, उसके बहुत पहले से काम चल रहा है। फॉर एग्जाम्पल, तो पहला हो गया पर्यावरण व वन मंत्रालय 1985 में। अब दूसरा है botanical survey of India, Hindi में कहा जाए तो भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण। मैं आपको सलाह दूंगा इंग्लिश में कुछ चीज़ों को रटिए, जैसे बीएसआई को आप बीएसआई ही रटिए, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, हिंदी में भी यही आएगा, इंग्लिश में भी यही आएगा, ठीक। बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसकी जो स्थापना हुई 1890 में हुई और इसका हेडक्वार्टर है कलकत्ता, याद रखिएगा। Botanical survey of India, botanical survey of India की स्थापना 1890 में हुई और कहाँ पे हुई? कलकत्ता में इसका हेडक्वार्टर बनाया गया। इसकी पुनर्स्थापना, रीऑर्गेनाइजेशन किया गया आज़ादी के बाद उन्नीस सौ चौवन में, लेकिन बना कब? 1990 में। एकदम रट डालिए बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, कम से कम पाँच बार यूपी पीसीएस पे पूछा है। इसके चार रीजनल सेंटर्स हैं। कितने हैं? चार रीजनल का मतलब क्षेत्रीय कार्यालय है। कहाँ कहाँ? ईस्टर्न इंडिया का जो है वो है मेघालय की राजधानी शिलोंग, वेस्टर्न इंडिया का जो है वो है पुणे में, उसके बाद नॉर्दर्न इंडिया का जो है वो देहरादून में खुद है, और सदर्न इंडिया का या सदर्न एरिया का है कोयम्बटूर में। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चारों टर्म को रट डालिएगा, ठीक है। Botanical survey of India, botanical survey of India का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कलकत्ता में। रट डालिए, बोटेनिकल सर्वे का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कलकत्ता में है। कब बना था? 1890 में, ये पीसीएस में आया है। और भाई वन दरोगा के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो तो मेन पार्ट है। अगला आ जाइए फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया। ये जो तीन सर्वे हैं इनको रट डालिएगा, जियो botanical survey of India, forest survey of India and zoological survey of India. तो आ जाइए फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय वन सर्वेक्षण। मैं फिर से बोल रहा हूँ, हिंदी इंग्लिश का फर्क नहीं पड़ता। कहीं हिंदी लिखा है तो हिंदी में पढ़ लीजिए, कहीं इंग्लिश लिखा है तो वन दरोगा वाले बच्चे इंग्लिश में पढ़ लें। जैसे आप देख रहे होंगे जो अभी टेस्ट सीरीज़ है वो हिंदी में ही है, क्योंकि हिंदी में ही सही वो लग रहा है मुझे, इंग्लिश में नहीं समझ में आ रहा है, ठीक। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये करते रहिए। जो टेस्ट सीरीज़ है जो बहुत सारे बच्चों ने ज्वाइन कर रखी है ToppersCode की, तो मैं उस पर रोज़ एक, आज भी एक अभी टेस्ट सीरीज़ अपलोड कर दूंगा 100 क्वेश्चन की फुल लेंथ, आप उसको देते रहिए, वो बड़ा फ़ायदेमंद है, विश्वास करिए। उससे 25-30 क्वेश्चन सीधे आपको मिल जाएगा, तो बहुत एक्स्ट्रा लोड नहीं लगाना पड़ेगा। अनलिमिटेड अटेम्प्ट है, उसको लगातार देते रहिए। फिर एक दूसरा आ जाता है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय वन सर्वेक्षण। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? देहरादून में, याद रखिएगा। ठीक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? देहरादून में। इसकी भी चार रीजनल ऑफिस हैं। कहाँ कहाँ है? शिमला में है, बैंगलोर में है, नागपुर में है, कलकत्ता में। चार रीजनल ऑफिस हैं किसकी? फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की। ऊपर देखिए क्या था, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की भी चार रीजनल ऑफिस थी, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की भी चार रीजनल ऑफिस हैं। फिर आ जाइए 1916 में स्थापना हुई zoological survey of India, zoological survey of India, प्राणी सर्वेक्षण, भारतीय प्राणी सर्वेक्षण, जूलॉजिकल का मतलब प्राणी सर्वेक्षण। इसका हेडक्वार्टर है कलकत्ता में। टोटल दो बड़ी चीज़ है, बोटेनिकल सर्वे का भी कलकत्ता में है और प्राणी सर्वेक्षण का भी कलकत्ता में है, एकदम रटे रहिए, ठीक है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ पे है? देहरादून में है, याद रखना है आपको। 1916 में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया या कहा जाए तो प्राणी सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी, कहाँ पे? कलकत्ता में इसका हेडक्वार्टर है। अब सबसे बड़ी बात, ये जो दोनों हैं, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी चाहे हो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, ये सब किसमें है? पर्यावरण एवं मन वन मंत्रालय के अंतर्गत ही आते हैं, याद रखिएगा। फिर से मैं बता दूं, ये वाला बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया हो चाहे ये फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया हो, ये दोनों किसके अंतर्गत आते हैं? वन, पर्यावरण व वन मंत्रालय के अंतर्गत ही आते हैं। और ये मंत्रालय बना 1985 में, उसके पहले इंडिपेंडेंट चलते रहते होंगे, ठीक है। उसके बाद अगला आता है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान, इंडियन फॉरेस्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशन, 1982 में इसका हेडक्वार्टर है भोपाल। ये बहुत बार है, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट मान के चलिएगा, ये आपको आएगा ही, क्योंकि आप कंफ्यूज हो सकते हैं। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ पे है? देहरादून में। लेकिन भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ पे है? भोपाल में है। एक और आ जाइए, वर्षा एवं आर्द्र पर्णपाती वन संस्थान जोरहाट में है। और आ जाइए, केंद्रीय शुष्क प्रदेश वानिकी अनुसंधान संस्थान जोधपुर में है। शुष्क चीज़ों का जो अनुसंधान या रिसर्च, अनुसंधान का मतलब होता है रिसर्च, तो रेन एंड वेट पर्णपाती <laughs> वन संस्थान कहाँ पे है? जोरहाट में है। केंद्रीय शुष्क प्रदेश वानिकी संस्थान कहाँ पे है? जोधपुर में है। और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो बहुत ज़रूरी हैं अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है सामाजिक वानिकी, सोशल फॉरेस्ट्री व पारिस्थितिकी पुनर्स्थापना संस्थान प्रयागराज में है। सबसे ज़रूरी आ सकता है क्योंकि ये यूपी का है, इसलिए ज़रूर आएगा। अगला वानिकी अनुसंधान एवं मानव संसाधन विकास केंद्र, याद रखिएगा मानव संसाधन विकास केंद्र और वानिकी अनुसंधान छिंदवाड़ा में है, बहुत ज़रूरी है, दो बार आ रखा है। काष्ठ विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान बेंगलोर में है। उसके बाद शीतोष्ण वन अनुसंधान संस्थान शिमला में है। और लास्ट वाला राष्ट्रीय प्रवाल भित्ति, राष्ट्रीय प्रवाल भित्ति जहां लिख दे याद रखिएगा, प्रवाल coral reef, national coral reef research centre कहाँ पे है? पोर्ट ब्लेयर में है। तो ये है आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। एक और लास्ट चीज़, वन महोत्सव 1950 में जो कृषि मंत्री थे के एम मुंशी, उन्होंने कहा कि हर साल की 1 जुलाई से लेकर 7 जुलाई को हम लोग मनाएंगे वन महोत्सव के रूप में। तो वन महोत्सव कब कब से कब मनाया जाता है? 1 जुलाई से 7 जुलाई तक के बीच में। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीसीएस के तो टॉपिक यही है। Thank you so much. कैसा लगा वीडियो प्लीज़ बताइएगा।